Hello friends, welcome back to my channel magical cooking with Poonam में आपका बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। तो जैसा कि आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, हम आज ये दूध और ब्रेड से और मावा का यूज़ करके थोड़ा सा हम इतनी अच्छी और इतनी आसानी से मिठाई बनाएँगे। तो चलिए देख लेते हैं हमको क्या चाहिए इसके लिए। ये फ्रेंड्स मैंने दूध लिया है, ये एक लीटर से थोड़ा सा कम दूध है फ्रेंड्स, मतलब सेवन फिफ्टी एम एल ये दूध है हमारा। ये मैंने पहले से बॉयल करके रखा हुआ दूध है, ये लिया है। और मिठाई बनाने के लिए हमें और क्या चाहिए, हमने ब्रेड ली है, वाइट ब्रेड का ही यूज़ करें फ्रेंड्स, मैंने यहाँ वाइट ब्रेड ही लिया है। इसके एजेस हम जो किनारे होते हैं ब्राउन पोर्शन वो काट के हटा देंगे। तो सात आठ ब्रेड मैंने लिए हैं। और ये थोड़े मैंने PISTA बारीक बारीक काट लिया है, ये थोड़े बादाम आठ से दस बादाम मैंने बारीक काट लिए हैं और वही आठ से दस मैंने काजू को भी छोटा छोटा काट लिया है। और यहाँ पर दो बड़े चम्मच या अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप चीनी डाल सकते हैं। और ये थोड़ा केसर के धागे भी हम यूज़ करेंगे फ्रेंड्स, अगर आपके पास हैं तो डालिए, नहीं तो आप हटा सकते हैं। ये चार इलायची मैंने ली है, हरी इलायची है, इसको दरदरा कूट के हम इसका पाउडर बनाएँगे। ये FOOD COLOR है फ्रेंड्स, ये ऑप्शनल है, आप डालना है तो डालिए, अदरवाइज़ आप स्किप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स पहले हम अपनी ये मिठाई बनाने के लिए दूध को हम पहले उबाल के अच्छे से पका के गाढ़ा करेंगे, मतलब दूध एक रबड़ी की तरह हम उसको पका के गाढ़ा कर लेंगे। तो जब तक हमारा दूध होता है इधर हम मावा बना लेते हैं। तो मैंने पैन ऑन कर, गैस ऑन कर दिया है सॉरी, और उसके बाद मैंने उसमें देसी घी डाल दिया एक चम्मच। और अब इसके मेल्ट होने के बाद मैं इसमें दूध डालूंगी। तो आधा कप मैं इसमें दूध डाल दूंगी फ्रेंड्स। देखिए दूध घी हमारा मेल्ट हो गया है। तो फ्रेंड इसके बारे में मैं ज़्यादा नहीं बताऊंगी क्योंकि मैंने ऑलरेडी इंस्टेंट मावा का वीडियो मेरे चैनल में मैंने डाल रखा है, आप वहां से जाके देख लें कि हम घर में इंस्टेंट मावा कैसे बनाएं। तो यहाँ मैंने इसमें दूध डाल दिया और अब मैं इसमें उबाल आने का इंतज़ार करेंगे। उबाल आ गया है। अब हम आधा कप दूध में एक कटोरी भर के पूरा हम MILK पाउडर डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, मिलाएंगे और लम्स ना पड़ने पाएँ। और चाहे तो गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो करें, चाहे तो आप बंद भी कर सकते हैं, बंद करके इसको मिला लें अच्छे से। और मैं ज़्यादा कुछ नहीं बताऊंगी फ्रेंड्स इसके लिए। एक तरफ हम अपना दूध पकाएंगे और एक तरफ हमारा मावा बन जाएगा। आप मेरे चैनल पे जाके इस मावा का वीडियो आराम से देख सकते हैं। तो हम अपने दूध को चेक कर लेते हैं, दूध हमारा अच्छे से बॉयल हो रहा है, आप देख रहे हैं। दूध में मलाई जो भी किनारे किनारे आ रही है वो हम इसी में बीच में मिलाते जा रहे हैं। तो दूध को हमको फ्रेंड्स पका पका के बिल्कुल गाढ़ा कर लेना है। अब दूध थोड़ा पक गया है। अब हम इसमें जो हमने ये ड्राई फ्रूट्स काट के रखे हैं, काजू, बादाम और किशमिश, अरे सॉरी PISTA, ये हम इसमें डाल के मिला देंगे और अच्छे से चला देंगे ताकि ये भी साथ में पकता रहे। अब हम इसमें डालेंगे ये इलायची, जो हमें चार इलायची, हरी इलायची ली थी, उसको हमने दरदरा कूट लिया है। इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। आपको अगर ना पसंद हो तो ना डालें। अब हम इसमें मैं दस बारह मैंने केसर के धागे लिए हैं, ये भी मैं इसमें डाल दे रही हूँ। साथ में ही हम इसको पका लेंगे। ये भी ऑप्शनल है फ्रेंड्स, अगर आपके पास नहीं है घर में तो आप ऐसे भी इस मिठाई को बना सकते हैं। तो ये डालने के बाद अच्छे से हम दूध को अभी और गाढ़ा करेंगे फ्रेंड्स। अभी दूध हमको और गाढ़ा करना है, मतलब जितना दूध लिया है उसका वन फोर्थ बस दूध रह जाना चाहिए। थोड़ा सा मैं FOOD COLOR डाल रही हूँ, एक पिंच मैंने डाला है। आप चाहें तो डालें या ना डालें, ये आपकी मर्जी है, बिल्कुल ऑप्शनल है ये। तो थोड़ा कलर आने के लिए मैंने डाल दिया है। अब मैंने इसमें दो चम्मच चीनी डाली है फ्रेंड्स, क्योंकि हम इसमें मावा का भी यूज़ करेंगे तो चीनी बहुत ज़्यादा ना डालें, बहुत मीठा हो जाएगा। तो अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो डाल भी सकते हैं, नहीं तो इतने दूध में दो चम्मच चीनी बहुत होती है। तो देखिए हमारा दूध गाढ़ा हो रहा है, हम इसको थोड़ा सा और गाढ़ा कर लेंगे। आप देख रहे हैं दूध हमारा कितना कम हो गया है पहले से पक पक के, और इसको हम कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे फ्रेंड्स, अदरवाइज़ ये बर्तन के तले में लग सकता है। तो देखिए दूध हमारा पक के अब तकरीबन तैयार हो गया है, गाढ़ा हो गया है। आप देख रहे हैं रबड़ी के जैसे लग रहा है। गैस का फ्लेम मैंने अब बंद कर दिया है क्योंकि अब हमारा दूध तैयार है। अब ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब हम ये जो ब्रेड हमने इसके एजेस निकाल के रखे हैं फ्रेंड्स, तो ये लेंगे और हम थोड़ा सा पानी लेंगे। इसके जगह आप दूध भी ले सकते हैं, ये हमको सिर्फ उसको चिपकाने के लिए चाहिए। ये मैंने जो मावा बना के तैयार किया है वो है। तो अब हम इसको क्या करेंगे, बेलन से इसको हम हल्का सा बस पतला करेंगे। बहुत ज़्यादा अगर हम ऐसे ही बनाएंगे तो वो जल्दी टूट जाएगा। थोड़ा ऐसे दबा देंगे तो थोड़ा बाइंड हो जाता है ये अच्छे से। थोड़ा सॉफ्ट ब्रेड ही यूज़ करें फ्रेंड्स, बहुत टाइम का ब्रेड यूज़ इसमें ना करें, अदरवाइज़ आपका ये फट सकता है। और आप ऐसा भी कर सकते हैं कि अगर आपको ये मिठाई बनानी है तो पहले से आप ये रोल बना के रख सकते हैं, तो इससे आपको इजी हो जाएगा। उधर दूध बस रबड़ी बनाइए और फट से इसको आप ठंडा होने के बाद सर्व कर सकते हैं। इसके किनारे पर हम ऐसे पानी लगाएंगे और इसको थोड़ा आराम से प्रेशर देते हुए हम इसको ऐसे चिपका के तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने दो बना लिया है। अब इसी तरह से हम अपना जितने ब्रेड्स हमने लिए हैं उतने ब्रेड हम बना के तैयार कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर ये नौ ब्रेड मैंने स्लाइसेस बना के तैयार कर लिए हैं। तो चलिए अब हम इनकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो ये रबड़ी भी हमारी ठंडी हो गई है और ठंडी ठंडी जो ये दूध की रबड़ी हमने बनाई है ये इस मिठाई के साथ बहुत अच्छी लगती है फ्रेंड्स। और अब हम एक बर्तन में हम ये मिठाई को लगा लेंगे। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि जिसको आपको सर्व करना है जिस बर्तन में, उसमें आप ये मिठाई, ये ब्रेड का पीस रखें और उसके ऊपर से वो ठंडी ठंडी मिठाई डाल के दें, सॉरी रबड़ी जो हमने दूध की बनाई है वो डालें और सिर्फ एक दो मिनट में ये दूध ब्रेड जो है वो दूध को ऑब्जर्व कर लेगा पूरा अच्छे से तो वो पूरा एकदम से घुल जाएगा। और फ्रेंड्स, ये मिठाई इतनी सॉफ्ट बनती है कि मुंह में डालने से घुल जाती है, क्योंकि हमने इसमें ब्रेड का यूज़ किया है। तो फ्रेंड्स, आप ज़रूर इस मिठाई को बनाएं, बहुत आसान है बनाना इसको। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं मेरा वीडियो आपको कैसा लगा, और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए और शेयर कर लीजिए फ्रेंड्स, और Subscribe भी कीजिए। इसको हम ऊपर से थोड़ा गार्निश कर देंगे। ऐसे तो हमने दूध में ऑलरेडी बहुत हमने डाला हुआ है, बट थोड़ा ऐसे सजावट के लिए हम इसके ऊपर से ये डाल देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दूध, मावा और ब्रेड से कितना इजी वे में हमने ये मिठाई बना के घर में ही तैयार कर ली है। तो आप भी ज़रूर बनाएं। आपकी मिठाई कैसी बनी, सबको कैसा लगा, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो अपनी अगली अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ ज़रूर मिलेंगे। तब तक के लिए फ्रेंड्स, गुड बाय।